हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. और आज हम बात करने वाले हैं, एक सब्सक्राइबर हमसे कमेंट करके पूछा है कि उनको कुछ टॉप बैंक जानने हैं जो आपको plot loan प्रोवाइड करते हैं, तो वहां पर रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है और उनको जो है 20 लाख रुपए का plot loan लेना है 15 साल के लिए, तो उसका मंथली ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट जानना है कि क्या बनेगा। तो डिटेल में इंफॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो को पूरा आखिर तक वॉच करिएगा। तो चलिए आज शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग होती है वो लगभग होती है साढ़े आठ परसेंट से एसबीआई में। अगर आप 30 लाख तक का plot loan लेते हो तो हमको लेना है 20 लाख का। तो हमने चलिए एसबीआई का ही रेट ऑफ इंटरेस्ट लेके आपको जो है plot loan का मंथली ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट कैलकुलेट करके बताते हैं। तो एसबीआई में जो plot loan की स्टार्टिंग हो रही है वो साढ़े आठ परसेंट से हो रही है। तो हमने चलिए यहाँ पे इंटरेस्ट रेट मान लिया। आप चलते हैं अपने ईएमआई calculator पे। यहाँ पे हमने सबसे पहले अमाउंट डाल दिया कि उनको लेना है plot 20 लाख रुपए का। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो एसबीआई में चल रहा है 8.50 से स्टार्टिंग होती है और लोन टेन्योर आप मैक्सिमम जो है 15 साल के लिए ले सकते हो एसबीआई से। तो हमने यहाँ पे 15 साल सेलेक्ट कर लिया। तो देखिएगा आपका जो मंथली ईएमआई बनेगा वो बनेगा उन्नीस हजार छह सौ पंचानवे रुपए। इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा आपको पंद्रह लाख पैंतालीस हजार बासठ। टोटल पेमेंट आपको पैंतीस लाख पैंतालीस हजार बासठ रुपए। इस तरीके से आप डिटेल्स अपना मंथली ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट कैलकुलेट कर सकते हो इस वेबसाइट पर। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पे आप किसी भी home loan, personal loan, car loan का मंथली ईएमआई डिटेल से कैलकुलेट कर सकते हो। अब यहाँ पे हम वापस आते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट में। तो plot loan के बारे में एक डिटेल में इंफॉर्मेशन ये होती है कि plot loan जब भी आप ले रहे हो, अगर आपको कोई जमीन खरीदनी है या उस जमीन पे आपको कंस्ट्रक्शन कराना है, उसके लिए जो है बैंक आपको plot loan प्रोवाइड करता है। अब अगर आपको कोई जमीन खरीदनी है plot के लिए तो उसके लिए आपने लोन लिया तो उसमें जो है 2 से 3 साल के अंदर जो है बैंक की एक कंडीशन रहती है कि 2 से 3 साल के अंदर जो है आपको कंस्ट्रक्शन कराना जरूरी होता है। मान लीजिए आज आपने जो है एक जमीन खरीदी, वो भी 20 लाख के लोन पर, और उस अगले जो है जब जब से आपने लोन लिया है अगले 3 साल के अंदर जो है आपको उस plot पे कंस्ट्रक्शन कराना जरूरी होता है। वो हर बैंक का अलग अलग होता है, लेकिन आपको 2 से 3 साल के अंदर उस जमीन पे जो है कंस्ट्रक्शन कराना जरूरी होता है। तो ये plot loan की जो है कंडीशन रहती है बैंकों में। अब यहाँ पे जो है हम टॉप बैंक्स देख लेते हैं, उसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है इतने समय। तो एसबीआई का जैसे 8.50 से स्टार्टिंग हो रही है, एचडीएफसी में भी 8.50 से स्टार्टिंग हो रही है, एलआईसी Housing Finance 8.45 के इंटरेस्ट रेट पर जो है आपको plot loan प्रोवाइड कर रहा है, आईसीआईसीआई बैंक 9% पे, Kotak Mahindra bank 8.85, PNB housing finance 8.50, Punjab national bank 8.65, bank of Baroda 8.50, union bank of India 8.75, IDFC first bank 8.85, L&T housing finance 8.65, Bajaj housing finance 8.70, Tata capital 8.95, federal bank 10.15। तो देख सकते हो कुछ टॉप बैंक्स रहे और Housing Finance कंपनी रहे जिसमें आप देख सकते हो plot loan के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या ऑफर किया जाता है। अब अगर आपको किसी भी home loan, personal loan, car loan के लिए अप्लाई वगैरह करना हो आप कहां से देख सकते हो, तो इसके लिए आप इस वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो। यहाँ पे देखिए आपको हर बैंक का home loan हो, personal loan, car loan, two wheeler loan, education loan, credit card के आपको ऑफर वगैरह के लिंक मिल जाएंगे। और आप यहाँ से डायरेक्ट जो है ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हो, इंटरेस्ट रेट वगैरह चेक कर सकते हो, एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हो, डॉक्यूमेंट वगैरह चेक कर सकते हो कि क्या क्या लगेंगे, और भी ऑफर वगैरह के लिंक भी आपको इस वेबसाइट पर आते रहते हैं जिसको आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। तो इस वेबसाइट का भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब हम वापस आते हैं, अब हम यहाँ पे देख लेते हैं plot loan के लिए आपको यहाँ पे क्या जो है फीचर्स वगैरह मिलेंगे। तो यहाँ पे लोन टू वैल्यू रेशियो कितना मिलता है, तो आपको अपनी प्रॉपर्टी कॉस्ट का लगभग 80% तक जो लोन है वो आपको बैंक प्रोवाइड कर देगा। लोन टेन्योर आप जो है 10 से 20 साल के लिए ले सकते हो, जैसे कि सारे बैंकों में अलग अलग सिस्टम होता है, जैसे कि एसबीआई में 15 साल के लिए ले सकते हो, एचडीएफसी में भी 15 साल के लिए ले सकते हो, कुछ बैंकें ऐसी भी है जो आपको 20 साल के लिए भी plot loan प्रोवाइड करती है। फिर यहाँ पे बैलेंस ट्रांसफर की जो है फैसिलिटी वगैरह मिल जाएगी। अगर आपको किसी जैसे कि बैंक ऑफ बड़ौदा से एचडीएफसी में plot loan अपना ट्रांसफर कराना है, वो भी आप जो है बैलेंस ट्रांसफर फैसिलिटी से करा सकते हो। प्रोसेसिंग फीस और प्रीपेमेंट चार्जेस क्या है, तो प्रोसेसिंग फीस आपकी जो है 0.25 से 1.5% तक लगती है, हर बैंक के हिसाब से अलग अलग प्रोसेसिंग फीस लगती है। अब यहाँ पे plot loan के लिए अगर आपको plot loan वगैरह लेना है तो उसके लिए क्या एलिजिबिलिटी रिक्वायर होती है, तो plot loan कौन से कौन कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी रेजिडेंट इंडियन होगा वो यहाँ से plot loan के लिए अप्लाई कर सकता हो, और कोई भी एनआरआई होगा जिसको यहाँ पे plot वगैरह इंडिया में बाई करना है और उसमें कंस्ट्रक्शन कराना है, उसके लिए अभी वो यहाँ से लोन ले सकता है। और जो मिनिमम एज जो रिक्वायर होती है वो 18 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम जो है 70 ईयर्स की एज तक जो है आप यहाँ से लोन ले सकते हो। तो कोई भी सैलरीड इंडिविजुअल हो, सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल हो या बिजनेसमैन वगैरह हो तो वो यहाँ से एलिजिबल होगा। क्रेडिट स्कोर कितना होना चाहिए, तो अगर आपका क्रेडिट स्कोर 750 या उससे ऊपर है, ज्यादा चांसेस ये रहता है कि बैंक आपको जो है आराम से plot loan वगैरह प्रोवाइड कर देगा। वहीं अगर आपका सिविल स्कोर मान लीजिए 600 के नीचे है, मान लीजिए सिविल स्कोर, कुछ बैंकें हैं जो आपको प्रोवाइड कर भी देंगी, वो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको काफी ज्यादा पे करना पड़ेगा। इसलिए आपका सिविल स्कोर अगर 750 के ऊपर है तो वो एक काफी अच्छा जो है माना जाता है और बैंक आपको आराम से जो है plot loan वगैरह प्रोवाइड कर देगा। अब यहाँ जो plot loan की एलिजिबिलिटी है वो डिपेंड करती है कि आपकी इनकम कितनी अच्छी है, आपके क्या लाइबिलिटीज है, क्या एसेट है, वर्क एक्सपीरियंस आपका कितना है सैलरीड में, बिजनेस कॉन्टिन्यूटी कितनी है अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेसमैन वगैरह हो, तो इस पर जो है डिपेंड करता है कि आपको बैंक जो है कितना लोन प्रोवाइड करेगी। फिर यहाँ पे डॉक्यूमेंट क्या रिक्वायर होते हैं plot loan लेने के लिए, तो यहाँ पे ड्यूली फिल्ड एप्लीकेशन फॉर्म देना पड़ेगा, एज प्रूफ देना पड़ेगा, इनकम प्रूफ देना पड़ेगा, फिर यहाँ पे प्रूफ ऑफ एम्प्लॉयमेंट या बिजनेस वगैरह आपको दिखा सकते हो, एड्रेस प्रूफ आपको देना पड़ेगा, plot और लैंड रिलेटेड डॉक्यूमेंट वगैरह आपको यहाँ पे दिखाने पड़ेंगे, फिर लेआउट और ड्रॉइंग ऑफ द plot जो है यहाँ पे दिखाना पड़ेगा, और भी कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह हैं जो आप बैंक आपसे मांग सकती है। तो ये कुछ जो है इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट रिक्वायर होते हैं यहाँ पे plot loan लेने के लिए। तो I hope आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिल गई होगी। Plot loan में रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चलता है, क्या एलिजिबिलिटी रिक्वायर होती है, कितना जो है मैक्सिमम आपको लोन मिलेगा आपके प्रॉपर्टी वैल्यू के अगेंस्ट। तो I hope video हमारा आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमें कमेंट करके बताएगा आगे आप किस बैंक के लोन के बारे में हमसे जानना चाहते हो, उस लोन का नाम लिख के हमारे किसी भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।